पूर्व मुखी मंतरी अजीत जोगी के पुत्र अमित जोगी को पुलिस ने मंगलबार को उनकी निवास से गिरफतार कर लिया है। पेशी होगी। जानकारी के अनुसार पुलिस मंगलबार को सुभा से ही अमित के बंगले के इर्द गिरद अपना डेराड डाले रखी थी। और अमित की गिरफतारी को लेकर कयास लगाया जा रहा था। 420 के तहट मामला दर्ज किया गया था। वर्ष 2013 के विधानसवा चुनाओं में मरवाही विधानसवा शेतर से बीजेपी की प्रत्याशी रही समीरा पेकरा ने शिकायत की। उनके मताबिक अमित जोगी ने शपत पत्र में अपना जन्व स्थान गलत बताया था। जिस पर गोरिला थाने में अमित जोगी के विरुद्ध धोखा धड़ी का केस तरज किया गया। अमित जोगी ने गिरफतारी को बदले की भावनामी की गई कारवाई बताया। एम बगहिल पर निशाना साधते हुए जोगी ने कहा कि भुपेश बगहिल स्वयम को नियाय पालिका की ऊपर समझते हैं।